हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका KD LEARNING HUB पे। सो, आज की एक लेटेस्ट अपडेट है कि lower pcs 2019 का जो यूपी upsssc कराने वाला करा रहा था, ठीक है, lower pcs 2019, इसका इन्होंने रिजल्ट घोषित किया है। बेसिकली ये रिजल्ट नहीं है कि जितने वैकेंसी थी 672, उसके दो गुना बच्चों को बुलाया बुलाया इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो टोटल वैकेंसी थी 672, जिसपे मेंस का पेपर हुआ था 21 अक्टूबर को, ठीक है। तो उसके लिए इन्होंने क्या रखा है कि दो गुना बच्चों को बुलाया है, 1861 बच्चों को, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। और आज इन्होंने इसका रिजल्ट दिया है। तो आप सभी लोग upsssc की साइट पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के अपना रिजल्ट देख सकते हैं कि आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्वालिफाइड हो या नहीं। ये फाइनल रिजल्ट नहीं है, इसके पहले पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है, उसके बाद ये लोग फाइनल रिजल्ट बनाएंगे, ठीक है। इन्होंने देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि अर्हता या अभिलेखादि परीक्षण हेतु घोषित इस परिणाम में सम्मिलित होने के आधार पर अंतिम चयन हेतु किसी प्रकार का दावा दावा स्वीकार नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। अर्हता या अभिलेखादि परीक्षण के उपरांत चयन संबंधी अंतिम परिणाम यथासंभव घोषित किए जाएंगे। मतलब पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद जितने बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिनका भी सही हो जाएगा प्रॉपर, उन सबके अकॉर्डिंग cutoff बनाई जाएगी 672 सीटों पे, ठीक है। तो अभी जस्ट उसके ऑलमोस्ट तीन आ, कह सकते हो आप कि दो गुना इन्होंने ले रखा है कि दो गुना न्यूनतम अंक cutoff अंक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया गया है, ऑलमोस्ट अठारह सौ बासठ, सॉरी इकसठ, ठीक है, अठारह सौ तो ऑलमोस्ट तीन गुना जैसा लग है। अब देखते हैं इसमें क्या है आगे, ठीक है, दो गुना cutoff तक बुलाया गया है, ठीक है ना। इसके बाद देखते हैं कि जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस होगा वे, वेबसाइट पे उन्होंने वो बाद में बताएंगे हमें, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखा जाए तो होम पेज पे जाके आप रजिस्ट रिजल्ट घोषित जो हुआ है उसको आप देख सकते हैं। अठारह सौ इकसठ बच्चों का परिणाम इन्होंने डाला हुआ है, ठीक है। इन्होंने एक साथ ही साथ आप देखोगे कि एक cutoff निकाली हुई है, तो cutoff आप अच्छे से पढ़ लेना कि इन्होंने ये दिया हुआ है कि विभिन्न विभागों में कुल छः सौ बहत्तर रिक्त पदों के सापेक्ष जो 21 अक्टूबर को पेपर हुआ था, ठीक है, आ, आ, आप कह सकते हो कि अभिलेख परीक्षण के लिए न्यूनतम cutoff इन्होंने बनाई है कि जो लंबवत श्रेणी है, मतलब हॉरिजॉन्टल वर्टिकल रिजर्वेशन है, अनारक्षित मतलब जनरल की cutoff गई है दो सौ निन्यानवे, ओबीसी की दो सौ सतहत्तर गई है, जनरल की दो सौ निन्यानवे, ओबीसी की दो सौ सतहत्तर, एससी की दो सौ तिरपन, सॉरी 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 एक चीज़ मिस्टेक हो गया, जनरल की दो सौ निन्यानवे, अनुसूचित जाति एससी की गई है दो सौ सतहत्तर, एसटी की गई है दो सौ तिरपन और ओबीसी और जनरल की ऑलमोस्ट सेम गई हुई है, ओबीसी की भी है दो सौ निन्यानवे, ठीक है। अगर छैंतीस कट ऑफ देखें हॉरिजॉन्टल कट ऑफ, तो जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है उनकी दो सौ तिरानवे, विकलांग का two sixty nine point five और जो भूतपूर्व सैनिक है उनकी टू सेवेंटी और महिला का टू एट्टी फोर गया है फीमेल का, ठीक है। और राजस्व निरीक्षक पद जो था उसके लिए एससी की कट ऑफ दो सौ पचास पॉइंट पचास है, फाइव जीरो है। इसके अलावा जो सहायक उद्यान निरीक्षक था उनके लिए अलग कट ऑफ बनाई है क्योंकि उसमें बायोलॉजी बीएससी में होना चाहिए था, ठीक है ना। तो बीएससी स्पेशल सब्जेक्ट हो गया है, इस वजह से इसकी कट ऑफ इन्होंने अलग से निकाली थे। इसमें जनरल की कट ऑफ है टू एट्टी सेवन और ओबीसी की भी टू एट्टी सेवन है, एससी की टू फिफ्टी सेवन, एसटी की टू ट्वेंटी, ठीक है। और इसमें अगर हॉरिजॉन्टल कट ऑफ देखोगे तो स्वतंत्रता सेनानी की टू नाइन्टी सेवन गई है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गई है एक तरह से देखा जाए तो, जनरल से भी ज़्यादा गई है, ठीक है। विकलांग की टू फिफ्टी वन गई है, भूतपूर्व सैनिक की टू थर्टी टू गई है और फीमेल्स की टू सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव गई है, ठीक है। सो ये कट ऑफ है किसके लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। इसके बाद जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा तो एक और कट ऑफ बनेगी। सो अभी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये फाइनल रिजल्ट नहीं है, ठीक है। मतलब मेंस के बाद भी इन्होंने एक रिजल्ट निकाला है डॉक्यूमेंट के लिए और जब डॉक्यूमेंट हो जाएगा फिर आपको फाइनली पता चलेगा एक और कट ऑफ निकाल के कि आप सेलेक्ट हो रहे हो या नहीं फाइनली, ठीक है। सो ये आज का अपडेट था। सो फाइनली इतने दिनों बाद यूपी ट्रिपल एस सी ने लोअर पीसेस का एक रिजल्ट निकाला है और ये भी एक तरह से आप रिजल्ट ना कहो क्योंकि इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस करवाएंगे, उसके बाद ये फाइनल रिजल्ट देंगे, ठीक है। सो आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हाँ, मैं आपको बता दूं कि मेरा जो रिजल्ट था, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है, देखते हैं उसके बाद क्या कट ऑफ बनती है। सो धन्यवाद। वीडियोस पसंद आ रहे हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा।